अमेठी से बीजेपी प्रत्याश्वी स्मृती रानी ने एक बार फिर से कॉंग्रिस पर जोरदार हमला बोला है स्मृती रानी ने कहा कि अब तक वो कॉंग्रिस के खिलाफ चुनाव लड़ती थी लेकिन इस बार पाकिस्तान के नेता को अमेठी के चुनाव में रुची है स्मृती रानी ने पाकिस्तान के पूर्वो मंत्री फवाद चौधरी के उस बयान का जिक्र किया जिसमें फवाद चौधरी ने कहा था कि अमेठी से राहूल गांधी को जीतना चाहिए सुरती रानी ने इस मुद्बे पर राहूल गांधी के पूछा कि वो पाकिस्तान के नेता के बयान को आखिर कब तक न कारेंगे कि आज मैं पूछना चाते हूँ इतना आँ जा रहा है देश में समर्थन में रहा है आपकों भी देश में